नमस्कार दर्शकों, मैं हूं भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आप देख रहे हैं यूट्यूब का कानूनी ज्ञान चैनल। दर्शकों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और उसके स्थान पर यदि उसके वारिसों का नाम दर्ज नहीं हो पाता है तो ऐसी स्थिति में उसके वारिस किस प्रकार से उस मृत व्यक्ति की ज़मीन को अपने नाम पर करवा सकते हैं। तो आइए समझ लेते हैं इस वीडियो के माध्यम से। देखिए, यहाँ पर एक सवाल पूछा गया है कि पिताजी के मृत्यु के बाद नाम नहीं जुड़ा तो क्या करें सर, बताएं। उन्नीस सौ नब्बे में पिता की मृत्यु हुई है और हमें अभी पता चला है कि ज़मीन में नाम नहीं है और तहसीलदार मैडम नाम नहीं जोड़ रही है। अर्थात यहाँ पर इनका आशय ये है कि माता या पिता की मृत्यु बाद ज़मीन के कागज़ पर नाम कैसे आएगा। तो इसको इस ग्राफ के माध्यम से हम समझने वाले हैं कि मान लिया जाए कि यह एक व्यक्ति है और इनकी जो मृत्यु है उन्नीस सौ नब्बे में हो चुकी है। अब इनके नाम पर जो ज़मीन है, मान लिया जाए यह एक खेत है और इस खेत पर जो है आप लोगों का अर्थात इनके वारिसों का नाम दर्ज होना है। यहाँ पर हम दो स्थिति देखेंगे कि सबसे पहले तो यह देखेंगे हम कि आज की तारीख में यह ज़मीन जो है, यह खेत जो है, जो इन इनका खेत है, यह खेत आज की तारीख में किसके नाम पर है। ठीक है, यदि यह खेत इनके ही नाम पर है तो उस स्थिति में आपको क्या कार्रवाई करना है और यदि इनके नाम पर नहीं है तो उस स्थिति में आपको क्या कार्रवाई करना है। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि इस खेत की वर्तमान बी वन और खसरा निकालना है। वर्तमान बी वन और खसरा से मतलब होता है कि आज की तारीख में यह ज़मीन जो है यह किसके नाम पर चल रही है, उसका रिकॉर्ड आपको राजस्व शाखा से निकालना है, जिसको कि खसरा और बी वन कहा जाता है। तो आपको खसरा बी वन निकालना है। उसके बाद में उसको देखना है आपको, यदि उस खसरा और बी वन में वह ज़मीन इनके ही नाम पर है तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि इनका मृत्यु प्रमाण पत्र और वह खसरा बी वन निकालकर आपको मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा एक सौ नौ और एक सौ दस के तहत तहसीलदार महोदय के समक्ष आवेदन पत्र प्रस्तुत कर देना है। उसके बाद में क्या होगा कि इन व्यक्ति की जगह इनके सभी वारिसों का Namantaran जो है तहसीलदार महोदय के द्वारा कर दिया जाएगा। यदि तहसीलदार महोदय के द्वारा Namantaran नहीं किया जाता है और आपका आवेदन पत्र जो है वह रिजेक्ट कर दिया जाता है तो उस आवेदन पत्र के खिलाफ आप एस डी ओ महोदय के समक्ष आवेदन पत्र प्रस्तुत कर सकते हैं। लेकिन यदि दूसरी परिस्थिति अगर देखी जाए कि आज की तारीख में इनके नाम पर वह ज़मीन नहीं है, जब आप खसरा और बी वन निकालते हैं और उसमें वह ज़मीन जो है इनके नाम पर नहीं निकलती है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है। तो देखिए, ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि इनकी जब मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ नब्बे में, है ना, तो आपको उन्नीस सौ नब्बे से लेकर अभी तक का रिकॉर्ड निकालना है। क्या करना है? 1990 से लेकर अभी तक का आपको रिकॉर्ड निकालना है, जिसमें इस बात की पुष्टि हो जाएगी या इस प्रकार का उल्लेख आएगा कि इनकी मृत्यु के बाद में किस आधार पर उस ज़मीन पर दूसरे लोगों का नाम दर्ज हुआ है। ठीक है, अब जब उस प्रकरण की पुष्टि उसमें आएगी, कहीं पर अगर लिखा हुआ आएगा, कहीं पर भी अगर ऐसा लिखा हुआ आएगा कि इनकी मृत्यु के बाद में आप लोगों का नाम उसमें दर्ज नहीं हुआ है और किसी अन्य का हो गया है या इनके कुछ वारिसों का नाम दर्ज हो गया है, तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना है कि उस प्रकरण के विरुद्ध एसडीओ महोदय अर्थात उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता की धारा 44 के तहत आपको अपील प्रस्तुत करना है और अपील के साथ में आपको अवधि विधान की धारा 5 का आवेदन पत्र भी प्रस्तुत करना है, जिसमें कि यह लिखा जाएगा, अवधि विधान के आवेदन पत्र में यह लिखा जाएगा कि आपको इस नामांतरण की जानकारी जो है, यह जो नामांतरण इनकी जगह अन्य लोगों का जो नाम दर्ज हुआ है उसकी जानकारी अभी आपने जब खसरा और खतौनी निकाली, वर्तमान खसरा और खतौनी निकाली और उसके बाद में संपूर्ण रिकॉर्ड आपने 1990 से वर्तमान तक का जो रिकॉर्ड आपने प्राप्त किया, उस रिकॉर्ड से आपको पता चला कि इनकी जगह अन्य लोगों ने जिनका नाम वर्तमान में दर्ज है उनको प्रत्यर्थी या रिस्पॉन्डेंट कहा जाता है, रिस्पॉन्डेंट लोगों ने उनका नाम दर्ज उसमें करवा लिया। तो इस प्रकार से आप उस आदेश के खिलाफ उपखंड अधिकारी महोदय के समक्ष अपील प्रस्तुत कर सकते हैं और वहां पर आप निवेदन कर सकते हैं कि इस व्यक्ति के वारिस आप भी हैं और आपका भी नाम इस ज़मीन पर आना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में आपका नाम उस ज़मीन पर दर्ज करने हेतु एसडीओ महोदय के द्वारा आदेश किया जा सकता है। यदि आपके द्वारा धारा 5 के आवेदन पत्र में जो है कारण उचित दर्शित किया है कि आपको विलंब क्यों हुआ है, क्योंकि यहाँ पर दर्शकों किसी भी अपील को पेश करने के लिए जो मध्य प्रदेश भू राजस्व संहिता में समयावधि दी है वह 45 दिवस की दी है कि यदि आदेश की जानकारी आपको हो जाती है तो उस आदेश की जानकारी से 45 दिवस के भीतर अर्थात उस समयावधि में आपको अपील प्रस्तुत करना रहती है। और यहाँ पर जो है इनकी मृत्यु जो है 1990 में हो चुकी है और उस अवधि को काफ़ी समय हो चुका है और जो नामांतरण हुआ है उस नामांतरण आदेश की जानकारी से आपको 45 दिवस के अंदर अपील प्रस्तुत करना रहेगी और इससे पहले का जो समय व्यतीत हुआ है उसकी माफ़ी के लिए आपको धारा 5 अवधि विधान का आवेदन पत्र मय शपथ पत्र के प्रस्तुत करना चाहिए। तो दर्शकों, कैसी लगी आज की जानकारी? आपको अच्छी लगी हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक इस वीडियो को शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।